हेलो दोस्तों, अभी भी मौसम विभाग की तरफ से मध्य प्रदेश को लेकर एक रेड अलर्ट, हाई अलर्ट जारी किया गया। मध्य प्रदेश के इन जिलों में जो है ना भारी बारिश की संभावना। जी हाँ दोस्तों, अगले 24 से 48 घंटों के दौरान मध्य प्रदेश का मौसम बदलने वाला और बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश के कई जिलों में भारी से भारी मौसम में जो है हमें बदलाव देखने को मिलेगा। वही दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप मध्य प्रदेश में रहते हैं ना तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए। और दोस्तों मैं नीचे कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं, यानी कि आप मध्य प्रदेश में कहाँ पर रहते, कमेंट करके जरूर बताना। तो दोस्तों अभी भी मिली मौसम की जानकारी के मुताबिक मध्य प्रदेश के इन जिलों में भारी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। अगले 24 से 48 घंटों के दौरान मध्य प्रदेश में भारी बारिश होने के अनुमान है। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश में जो है ना काफी ज्यादा बारिश होने के अनुमान है। मध्य प्रदेश में तीन दिन से लगातार शाम को तेज हवा के साथ बारिश हो रही है और आज भी शाम को तेज हवाई के साथ बारिश होने के अनुमान है। इसके साथ ही मध्य प्रदेश के कई इलाकों में भारी बारिश और ओलावृष्टि हुई और मौसम विभाग ने आगामी चौबीस घंटों में ऐसा ही मौसम रहने की आशंका जताई है। इसके साथ ही मौसम विभाग ने रीवा, शहडोल, जबलपुर, सागर, भोपाल, होशंगाबाद, ग्वालियर एवं चंबल संभागों में कई जगहों पर भारी बारिश की और गरज चमक के साथ ओलावृष्टि होने की चेतावनी जारी की गई है। यानी कि मध्य प्रदेश का सभी जिलों की मौसम की जानकारी बदलने वाली है। दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी बताऊंगा। वही दोस्तों बात करें आज के घर बैठे जीतो इनाम में, तो आज का सवाल है दोस्तों, आपकी पसंदीदा राजनीतिक पार्टी कौन सी है, यानी कि आपकी फेवरेट पॉलिटिकल पार्टी कौन सी है, बीजेपी, कांग्रेस या कोई अन्य है? कमेंट करके जरूर बताना। और कमेंट करने वाले लकी विनर को मिल सकता है तीन महीने के लिए Jio, Airtel, Idea, Vodafone recharge बिल्कुल फ्री। वहीं दोस्तों मौसम विभाग के मुताबिक मध्य प्रदेश में लगातार बदलते मौसम को लेकर मौसम विभाग ने बताया कि पिछले 24 घंटों के दौरान मध्य प्रदेश के भोपाल, होशंगाबाद, ग्वालियर, जबलपुर संभाग व सागर संभाग में मध्यम से वर्षा हुई और साथ ही कई जगहों पर ओले गिरे हैं और बिजली गिरने की चमक का जो है चमकने की भी संभावना जताई। और उन्होंने बताया कि अगले 24 घंटों के दौरान भी यही स्थिति रहेगी, जिसमें दोस्तों बताया जा रहा है कि जो है कई जगहों पर भोपाल, होशंगाबाद, जबलपुर, रीवा में गरज चमक के साथ बारिश तथा ओले गिरने की संभावना और साथ ही दोस्तों कई जगहों पर सिस्टम कमजोर पड़ने तथा थोड़ी राहत मिलने के अनुमान है। आगामी बीस से चौबीस से घंटों के दौरान जो है पश्चिम विक्षोभ भी आ रहा है, जिसका असर तापमान पर रहेगा और तापमान में गिरावट आएगी। उन्होंने बताया कि काफ़ी ज़्यादा जगहों पर जो है भारी से भारी मौसम में हमें बदलाव देखने को मिलेगा और मध्य प्रदेश में कई जगहों पर जो है कई जगहों पर भारी से भारी मौसम में जो है गरज चमक के साथ बारिश होने के अनुमान है और आकाशीय बिजली गिरने की भी संभावना काफ़ी ज़्यादा व्यक्त की गई है। और बताया जा रहा है कि दोस्तों भोपाल में भी जो है कई जगहों पर बिजली गिरने के अनुमान है। मौसम विभाग ने पूरे के पूरे मध्य प्रदेश में मौसम बिगड़ने का पूर्वानुमान जारी किया गया था। पूर्वी राजस्थान में सिस्टम और मध्य महाराष्ट्र में चक्रवात की वजह से मौसम में यह बदलाव देखने को मिला। इसी दौरान भोपाल में आंधी चमक के साथ गरज चमक के साथ तेज बारिश हुई है। इसी बीच कोलार में राह चलते काफ़ी ज़्यादा जगहों पर भारी बिजली, आकाशीय बिजली गिरी है और दो घंटे से ज़्यादा बारिश और बिजली काफ़ी ज़्यादा जगहों पर जो है देखने को मिली।
भोपाल में दोस्तों कई जगहों पर शाम के समय भारी मौसम में बदलाव देखने को मिला है। दोस्तों अगर आप भोपाल में रहते हैं या मध्य प्रदेश में रहते हैं तो कहाँ पर रहते हैं कमेंट करके जरूर बताना। और दोस्तों आपको बता दूं, राजस्थान के साथ साथ मराठवाड़ा पर भी बने ऊपरी हवाओं के चक्रवात और पश्चिम विक्षोभ के चलते मध्य प्रदेश के मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। इसके चलते दोस्तों भोपाल, इंदौर, धार, उज्जैन, छिंदवाड़ा, बैतूल, मलाजखंड में गरज चमक के साथ बारिश हुई, जिसकी वजह से इन इलाकों में न्यूनतम तापमान में गिरावट दर्ज की गई। मौसम विभाग की माने तो मध्य प्रदेश के कई जगहों पर मौसम का मिजाज बदलने लगा है। मध्य प्रदेश के कई जगहों पर जैसे कि छिंदवाड़ा, उज्जैन, मलाजखंड, बैतूल, इंदौर में भारी बारिश हुई है। वहीं राजधानी भोपाल में भी दूसरे दिन तक तेज हवाएं चली है और गरज चमक के साथ बौछारें पड़ी है। वहीं दोस्तों बताया जा रहा है कि कई जगहों पर भारी से भारी मौसम में हमें बदलाव देखने को मिलेगा अगले तीन दिनों तक। जी हाँ दोस्तों, आप कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं सबसे पहले तो हमें कमेंट करके बताना। और उज्जैन में और साथ में कई जगहों पर इंदौर में भी ओले गिरे हैं और बताया जा रहा है कि तेज बारिश के साथ ओले गिरने की आशंका है। वहीं मराऊ के जो है पीथमपुर के तेज जगहों पर जो है ओले गिरे हैं और यहाँ पर ओलों के कारण काफ़ी ज़्यादा जगहों पर सड़कों पर चादर बिछ गई है। और मौसम विभाग के मुताबिक जो है पाकिस्तान के पास पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय है, जबकि मराठवाड़ा पर एक ऊपरी हवा का चक्कर बना हुआ है। वहीं दक्षिण पूर्वी राजस्थान पर भी एक ऊपरी हवा का चक्रवात बना हुआ है। इसी वजह से मध्य प्रदेश के कई जगहों पर नमी हुई है, जिसकी वजह से दोपहर के बाद बादल छाए रहने के अनुमान और पश्चिमी विक्षोभ के उत्तर भारत में पहुंचने की संभावना भी काफी ज्यादा देखने को मिलेगी। और वहीं दोस्तों भोपाल और इंदौर सहित जो है कई स्थानों पर हुई बारिश, अगले तीन दिन तक जो है भारी बारिश की संभावना लगातार आ रहे पश्चिमी विक्षोभ और जो है बने चक्रवात के असर से जो है कई जगहों पर भारी मौसम में बदलाव देखने को मिल सकता है और कई जगहों पर भारी से भारी बारिश के अनुमान है। इन जिलों में अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों में गरज चमक के साथ बारिश होगी, ओले गिरने की भी काफी ज्यादा संभावना जताई जा रही है। मध्य प्रदेश में लगातार मौसम में बदलाव आ रहा है। मध्य प्रदेश के कई जिलों पर जो है भारी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। यह स्थिति करनी काफी ज्यादा जगहों पर देखने को मिलेगी अगले चौबीस घंटों के दौरान, जिसमें भोपाल, होशंगाबाद, जबलपुर व रीवा में गरज चमक के साथ बारिश के साथ ओले गिरने की आशंका है। और मौसमी सिस्टम थोड़ा कमजोर भी पड़ेगा, जिसके बाद जो है कल से थोड़ी राहत मिलने के भी अनुमान है, परंतु एक दिन के बाद जो है मध्य प्रदेश में फिर से मौसम खराब हो सकता है। और बताया जा रहा है कि कई जगहों पर भारी से भारी मौसम में हमें बदलाव देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश के लगभग सभी जिलों में। और भोपाल में झमाझम बारिश होने के अनुमान है। और दोस्तों मध्य प्रदेश में जो है काफ़ी ज़्यादा जगहों पर जो है पूरी तरह से मौसम बदला हुआ नजर आ रहा है। मध्य प्रदेश के कई हिस्सों में जो है लगातार दूसरे दिन आंधी और गरज चमक के साथ बारिश हो रही है और कई जगहों पर जो है राजधानी भोपाल में भी जो है कई जगहों पर भारी मौसम में बदलाव देखा गया है। और उज्जैन, राजगढ़ और खरगोन में भी कई जगहों पर जो है आंधी और ओलावृष्टि हुई है। और बताया जा रहा है कि कई जगहों पर आंधी और बारिश की आशंका जताई जा रही है और कुछ इलाकों में हल्की बारिश भी हो सकती है। इंदौर, खरगोन और उज्जैन जिलों में भी कई जगहों पर गरज चमक के साथ बारिश और तेज हवाएं चलने के अनुमान और ओले भी गिरने के अनुमान है। वहीं दोस्तों इंदौर में भी काफी ज्यादा मौसम बदलेगा और बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि से जो है काफी ज्यादा जगहों पर नुकसान देखने को मिला है। और बताया जा रहा है कि अगले दो से तीन दिनों के दौरान जो है काफ़ी ज़्यादा जगहों पर हमें और भी बारिश देखने को मिल सकती है। वहीं दोस्तों भारतीय मौसम विभाग की माने तो मध्य प्रदेश में जो है लगभग सभी जिलों में जो है काफ़ी ज़्यादा मौसम बदलता रहेगा। खंडवा, देवास, राजगढ़, शाजापुर इन जगहों पर भी जो है काफ़ी मौसम बदलेगा और खंडवा में चार दिनों तक भारी बादल छाए रहेंगे। राजगढ़ में भी छः दिन तक जो छत्तीस के करीब तापमान रहेगा और काफ़ी बादल छाए रहने के अनुमान है। और दोपहर के समय शाजापुर में पैंतीस के करीब तापमान रिकॉर्ड किया जाए और काफ़ी ज़्यादा गर्मी का प्रकोप रहेगा। सीहोर में भी चार दिन तक जो है काफ़ी बादलों की आवाजाही रहेगी। रायसेन में कल जो है काफ़ी ज़्यादा गर्मी देखने को मिलेगी। छिंदवाड़ा में चार दिन तक जो है मौसम थोड़ा ठंडा और सुहावना रहेगा और बादलों की आवाजाही रहेगी।
इंदौर में भी तेज हवाएं चलने के अनुमान और मौसम काफ़ी ज़्यादा ठंडा और सुहावना रहेगा। भोपाल में भी सेम हमें देखने को मिलने वाला है, चार से पाँच दिनों तक काफ़ी बादल छाए रहेंगे और ठंडा और सुहावना मौसम है। कटनी मध्य प्रदेश में पाँच दिनों तक काफ़ी ज़्यादा बादल छाए रहेंगे और सुहावना मौसम है। मंदसौर में भी दोस्तों पाँच दिनों तक काफ़ी ज़्यादा बादलों की आवाजाही रहेगी और काफ़ी ठंडा और सुहावना मौसम रहेगा। दतिया मध्य प्रदेश में भी चार से पाँच दिनों के दौरान भारी बादलों की आवाजाही रहेगी और कई जगहों पर मौसम पूरी तरह से साफ रहेगा। ग्वालियर मध्य प्रदेश में भी चार दिन तक जो है काफ़ी ज़्यादा बादलों की आवाजाही देखने को मिलेगी। भिंड मध्य प्रदेश में भी चार दिन तक काफ़ी बादल छाए रहेंगे और छतरपुर में भी पाँच दिनों तक बादल काफ़ी ज़्यादा छाए रहने के अनुमान जताए जा रहे हैं। तो आप कहाँ पर रहते हैं दोस्तों हमें कमेंट करके जरूर बताना। मैं आपको बता दूं अगले दो से तीन दिनों के दौरान भी जो है काफ़ी ज़्यादा मौसम हमें बदलता हुआ नजर आ रहा है। वहीं दोस्तों भोपाल के साथ साथ जो है और भी कई ऐसे जिले जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जगहों पर भारी से भारी जो है मौसम में बदलाव देखा गया है, जिसकी वजह से बताया जा रहा है कि कई जगहों पर जो है जबलपुर, नौगांव, होशंगाबाद, दमोह, खंडवा, खरगोन में बरसात हुई है और छिंदवाड़ा, जबलपुर में भी बरसात देखी गई, सागर में भी बरसात देखी गई है। और मौसम विभाग ने जो है कई जगहों पर मौसम पूरी तरह से बिगड़ने के अनुमान जताए जा रहे हैं। और भारतीय मौसम विभाग की माने तो कई जगहों पर जो है काफ़ी ज़्यादा बिजली गिरने की भी आशंका जताई जा रही है। जी हाँ दोस्तों, पिछले चौबीस घंटों के दौरान जैसे मौसम देखा गया वैसे ही अगले दो दिनों तक देखने को मिलेगा। और भोपाल में, ग्वालियर में, रीवा में, सागर में, होशंगाबाद में गरज चमक के साथ काफ़ी ज़्यादा बूंदाबूंदी होने के अनुमान और भी ज़्यादा देखने को मिलेंगे मध्य प्रदेश के लगभग सभी जिलों में। और भोपाल में झमाझम बारिश होने के अनुमान है। और दोस्तों मध्य प्रदेश में जो है काफ़ी ज़्यादा जगहों पर जो है पूरी तरह से मौसम बदला हुआ नजर आ रहा है। मध्य प्रदेश के कई हिस्सों में जो है लगातार दूसरे दिन आंधी और गरज चमक के साथ बारिश हो रही है और कई जगहों पर जो है राजधानी भोपाल में भी जो है कई जगहों पर भारी मौसम में बदलाव देखा गया है। और उज्जैन, राजगढ़ और खरगोन में भी कई जगहों पर जो है आंधी और ओलावृष्टि हुई है। और बताया जा रहा है कि कई जगहों पर आंधी और बारिश की आशंका जताई जा रही है और कुछ इलाकों में हल्की बारिश भी हो सकती है। इंदौर, खरगोन और उज्जैन जिलों में भी कई जगहों पर गरज चमक के साथ बारिश और तेज हवाएं चलने के अनुमान और ओले भी गिरने के अनुमान है। वही दोस्तों इंदौर में भी काफ़ी ज़्यादा मौसम बदलेगा और बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि से जो है काफ़ी ज़्यादा जगहों पर नुकसान देखने को मिला है। और बताया जा रहा है कि अगले दो से तीन दिनों के दौरान जो है काफ़ी ज़्यादा जगहों पर हमें और भी बारिश देखने को मिल सकती है। वहीं दोस्तों भारतीय मौसम विभाग की माने तो मध्य प्रदेश में जो है लगभग सभी जिलों में जो है काफ़ी ज़्यादा मौसम बदलता रहेगा। खंडवा, देवास, राजगढ़, शाजापुर इन जगहों पर भी जो है काफ़ी मौसम बदलेगा और खंडवा में चार दिनों तक भारी बादल छाए रहेंगे। वहीं दोस्तों हमें कमेंट करके बताइए कि आप कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं, यानी कि आप कहाँ पर रहते हैं, कमेंट करके जरूर बताना। यह था मध्य प्रदेश का मौसम। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।